Hello students, Radhe Radhe. I hope आप सब ठीक होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो यहाँ आपको notes, lectures, previous year question paper and particular subjects के ऊपर इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए जाते हैं। मैंने रिसेंटली कोचिंग भी स्टार्ट की है स्टूडेंट्स के लिए, सो आप ज्वाइन कर सकते हो व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट करके। मुझे ना ठंड बहुत लगती है, ठंड के साथ साथ मेरी सबसे बड़ी दिक्कत है ओवर थिंकिंग की। जैसे ही स्टडी करती हूँ ना तो ओवर थिंकिंग ऐसे आती है ना जैसे इसको इनवाइट किया हो। आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है क्या? तो इसीलिए मैंने ये वीडियो शेयर की है कि आप लोगों को स्टडी टाइम जब ओवर थिंकिंग हो तो आप उसको कैसे हैंडल कर सकते हो। पहले ना मैं बहुत सोचती थी, पढ़ती भी रहती थी और साथ साथ सोचती रहती थी, ओवर थिंकिंग करती रहती थी। ना ही मेरी स्टडी कंप्लीट होती थी और ना ही वो ओवर थिंकिंग का सोल्यूशन निकलता था। साथ में इतना ज़्यादा सोच लेती थी, बाद में हेडेक तो होता ही था और रिग्रेट भी रहता था कि मैंने स्टडी पर्पज़ के लिए सिटिंग दी थी और किस जगह पर मेरी एनर्जी और टाइम वेस्ट हो गया। आप लोगों के साथ भी होता होगा ना ऐसे। So it's a major issue जो हमारी स्टडी को ना बेस्ट तरीके से होने नहीं देता और हम उतना अच्छा नहीं कर पाते जितना कर सकते हैं। तो मेरे माइंड में आ रहा था थॉट कि कितना अच्छा है ना कि अगर हम फेयरलेस हों तो, बट ये इजी भी नहीं है क्योंकि जब हम बोलते हैं ना फेयरलेस होके और किसी से डरते नहीं जो हमारे ऊपर डोमिनेंट होना चाहते हैं, तो वो हमें नीचा गिराने के लिए बहुत कुछ करते हैं। लेकिन अगर मैं ऐसे सोच कर इसको छोड़ देती ना तो ये थिंकिंग मेरी ओवर थिंकिंग में कन्वर्ट हो जाती। तो साथ में मैंने सोल्यूशन लिखा है, हाँ इजी नहीं है but let make it easy, इसको आसान बनाएंगे एक तरीके से। सो, अभी जो थॉट्स होते हैं ना हमारे, वो प्रॉब्लम नहीं होते सबसे पहले तो वो एक हमारा पॉइंट ऑफ व्यू होता है, उसको सोचें और उसका इफ़ेक्ट देखें आपकी लाइफ में क्या है। अगर उसका इफ़ेक्ट जो है वो नेगेटिव है तो किसी भी हालत में उसको अपने ऊपर लागू नहीं करना, और अगर उसका इफ़ेक्ट पॉजिटिव है आपकी लाइफ में तो उसको किसी भी हालत में छोड़ना नहीं है और प्रैक्टिकली उसको पॉसिबल करें, क्योंकि उसके रिजल्ट्स आपको इतने अच्छे मिलेंगे ना कि आप अपने ऊपर प्राउड फील करोगे। सो, मैंने तो अपने थॉट का सोल्यूशन निकाल लिया और इस पेज को भी संभाल कर रख लिया because इतने बड़े थॉट का मैंने ऑपरेशन जो किया है। ऐसे ही मैं सारी चीज़ों को संभाल लेती हूँ because बाद में ना कोई भी चीज़ गुम हो जाए तो उतना ही सर्च करने में टाइम लग जाता है, इतना अगर हम पढ़ ले तो क्या ही बन जाए। आप ही अपने मटेरियल को, चाहे वो माइनर से माइनर और मेजर से मेजर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसको संभाल कर ज़रूर रखें। स्टडी मटेरियल और अपने थॉट्स को मैनेज करना ही बहुत बड़ा स्ट्रगल होता है आजकल के टाइम पर, और अगर आप इनको ही मैनेज कर लेते हो ना तो आपका जो स्टडी में बैरियर आता है वो कभी आ ही नहीं सकता है। एंड टॉपर्स जो है ना वो इन चीज़ों के लिए बहुत ही सॉर्टेड हैं कि थॉट्स को टाइम नहीं देना और अपना स्टडी मटेरियल तो बिल्कुल ही अवेलेबल रखना है। सो, मैं अगेन एंड अगेन बोल रही हूँ, अगर आपके पास मटेरियल नहीं है तो अपना स्टडी मटेरियल बनाने में टाइम वेस्ट ना करें, मुझसे कांटेक्ट करके आप नोट्स ले सकते हो, क्योंकि अभी आप अगर बनाओगे तो रिवीजन के लिए टाइम नहीं बचेगा। So it's important to take quick decisions toward your actions and toward your study. आपको अपने थॉट्स के लिए भी बहुत स्मार्टली अवेलेबल रहना है एंड अपने स्टडी मटेरियल और अपने टॉपिक के लिए भी, जो आपके लिए की टू सक्सेस है। मैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक की लिस्ट बना रही थी, तो सबसे पहले हेडिंग बनानी होती है। पहले मुझे अपनी हेडिंग जो है ना वो अच्छी नहीं लगी तो मैंने दोबारा बनाई, पर अब आप देख सकते हो पहले मैं बहुत फास्ट फास्ट लिख रही थी, तो दूसरी बार मैंने इसको स्लो लिखा तो वो अच्छे से लिखा गया और मैं खुश भी हूँ। यहाँ से मैं ये चीज़ आपको समझाना चाहती हूँ कि जब हम पहले क्वेश्चन को रिवाइज़ करने की कोशिश करते हैं ना, तो हमारी कोशिश होती है कि जल्दी जल्दी करें, और उस चक्कर में हमें समझ नहीं आता। पहला जो पैराग्राफ है हमें समझ नहीं आया, लेकिन हम फिर भी कंटिन्यू करते हैं आगे का समझने में, जो हमारी सबसे बड़ी गलती है। अगर आपको लगे ना हमें स्टार्टिंग ही समझ नहीं आई है तो आगे कंटिन्यू मत करें, बाद में आपको रिग्रेट होगा। तुरंत उसी चीज़ को दोबारा से अटेम्प्ट करें। जब हम दोबारा अटेम्प्ट करते हैं ना तो हमारा जो स्टार्टिंग है वो क्लियर हो जाती है। टॉपिक की अगर हमें स्टार्टिंग एंड बेसिक समझ आ जाए ना तो बाद वाली चीज़ें जो है हमें वो बहुत इंटरेस्टिंग लगती है, क्योंकि हमें पता होता है कि इस पर्पज़ के लिए हमने इस टॉपिक को रीड करना है। और यहाँ पर स्टडी करते करते ना मैं इतना ज़्यादा बेंड हो जाती हूँ ना, बाद में मुझे होता है कि मेरी बैक पेन क्यों हुई, क्योंकि मैंने तो स्टडी टेबल यूज़ किया, बट तब पता नहीं चलता होता, हम इतने गुम हो जाते हैं स्टडी में। तो आप इन चीज़ों का खास ख्याल रखें, आपका स्टडी पोस्चर बहुत ज़्यादा मैटर करता है स्टडी टाइम, क्योंकि ये कौन सा कोई छोटा सा इशू होगा, back pain is a major issue. और मुझे पता है आपके नोट्स बनाते बनाते मुझे इतना ज़्यादा बैक पेन के इशू सीरियस हो गया है ना कि अभी कोई भी मेडिसिन ले लो, एक्सरसाइज कर लो कि ठीक ही नहीं हो पाता है। और मैं नहीं चाहती हूँ कि आप लोगों को हो। सो, आप लोग पहले तो स्टडी टेबल यूज़ करें और उसके बाद ज़्यादा झुके ना। मुझे तो डॉक्टर ने रोका भी है कि अब बेंड मत होइएगा, बट फिर भी आप लोगों का काम जब भी आता है ना तो मैं अपना आप सब कुछ भूल जाती हूँ। सो, मैंने अपने थॉट्स को कैसे हैंडल करना है आप लोगों के साथ शेयर किया है। फिर भी आप लोगों की अलग अलग इश्यूज़ होंगे, किसी को फैमिली से सपोर्ट नहीं मिलता होगा, किसी को फ्रेंड सर्कल से सपोर्ट नहीं मिलता होगा और किसी को कॉलेज से सपोर्ट नहीं मिलता होगा। तो मैं उनसे यही कहना चाहती हूँ कि आपका चाहे कोई भी इशू है ना, आप उनके ऊपर कॉन्सेंट्रेट मत करें। भगवान ने हमें इतना तो काबिल बनाया है कि हम थोड़ी सी कोशिश और थोड़ी सी हिम्मत रख के उस प्रॉब्लम का सल्यूशन निकाल सकते हैं। तो कोशिश क्यों नहीं करते हम, पहले ही क्यों गिव अप कर देते हैं? कभी भी किसी भी चीज़ के ऊपर गिव अप नहीं करना चाहिए। स्पेशली वो स्टूडेंट्स जो स्टडी करते हैं और स्टडी के साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उनके ऊपर घर की भी और जॉब भी करते हैं, तो समटाइम उनसे पेपर जो है उतने अच्छे नहीं हो पाते हैं, उनको दोबारा देने पड़ते हैं एंड वो सोचते हैं कि लाइफ ओवर हो चुकी है। लाइफ में जीतना ही सब कुछ नहीं होता है। लाइफ ने आपको कितनी बार गिराया है और आप दोबारा कितनी बार उठे हो, वो आपकी सक्सेस को मेज़र करता है। सो, अपनी सक्सेस को ऐसे मेज़र करिए कि आप पहले क्या थे और अब आपका ग्राफ कहाँ पर जा रहा है। अगर आप टुवर्ड्स द ग्रोथ जा रहे हो ना, आपकी ग्रोथ अपवर्ड जा रही है, आपकी पहले हैबिट कैसी थी और आज आपकी हैबिट्स अच्छी हैं, तो आप बहुत अच्छा कर रहे हो। और आपको किसी से वैलिडेशन लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी का सर्टिफिकेट हमको नहीं चाहिए, बिकॉज़ अल्टीमेटली हम अच्छे हैं, हम अपने आप से सेटिस्फाइड हैं और हमारे अंदर पीस होनी चाहिए। अगर आपने सिक्सटी मार्क्स भी गेन किए हैं या सेवेंटी परसेंट भी गेन किए, उसमें खुश रहो, क्योंकि किसी ना किसी का इतना भी टारगेट होता है। अगर आपने स्टडी की है ना सिक्सटी परसेंट की, तो आपको सिक्सटी परसेंट ही आएंगे, तो खुश हो जाओ ना। तो या फिर मेहनत इतनी करो कि आपको आपके डिज़ायर्ड मार्क्स मिले।
लाइफ आपको कुछ ना कुछ ज़रूर देगी, कभी सक्सेस देगी, कभी फेलियर देगी, लेकिन उस चीज़ को अपने ऊपर हावी नहीं होने देना। अगर आपको कुछ मिल गया है तो वो परमानेंट नहीं है, फेलियर भी परमानेंट नहीं है, सक्सेस भी परमानेंट नहीं है। बट हाँ, अपने दुख और सुख दोनों को सेलिब्रेट करना सीखो। जब आप ये सीख जाओगे ना तो सारी चीज़ें आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाएंगी। तो मैंने यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक की लिस्ट बना ली है और इतने इनफ नहीं है, मैं सर्च कर रही हूँ और मिल जाएं, और जैसे ही कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं वीडियो आप लोगों के साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। So stay connected.